नमस्कार दोस्तों, EMFT lecture series में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वीडियो से हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक को स्टार्ट करने जा रहे हैं। टॉपिक का नाम है boundary condition for electric field. सबसे पहले ये समझो कि boundary conditions होती क्या है। बाउंड्री का कभी भी जिक्र होगा, इसका मतलब दो अलग-अलग मीडियम हैं, उन दो अलग मीडियम्स के बीच एक पॉइंट होगा जहां इंटरफेस होगा, उसे हम नॉर्मली बाउंड्री कहते हैं। तो यहाँ पे सिचुएशन कुछ ऐसी है कि ये जो लाइन है, इस लाइन से ऊपर आपका कोई एक मीडियम है और इस लाइन के नीचे आपका कोई दूसरा मीडियम है। दो अगर मीडियम है तो दो मीडियम आपके कितने टाइप के हो सकते हैं? दो मीडियम्स में हो सकता है एक मीडियम आपका डाइलेक्ट्रिक हो और दूसरा मीडियम भी आपका डाइलेक्ट्रिक हो। दूसरी पॉसिबिलिटी है कि एक मीडियम डाइलेक्ट्रिक हो बट दूसरा मीडियम हो सकता है कंडक्टर हो। तो इस केस में हम डाइलेक्ट्रिक और डाइलेक्ट्रिक यानी दोनों मीडियम्स हम डाइलेक्ट्रिक कंसिडर कर रहे हैं। उसके बाद हम चाहते हैं कि जो एक मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड थी, जब वो दूसरे मीडियम में ट्रेवल करेगी तो उस दूसरे मीडियम की इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ उसका क्या रिलेशन होगा और क्या ऐसी कंडीशंस होंगी जो दो अलग मीडियम्स के बीच इंटरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड को लेके रहेंगी। तो ये सारा हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट जो मीडियम है इसमें relative permittivity epsilon R one है। सेकंड जो मीडियम है ऑब्वियसली डाइलेक्ट्रिक है, उसकी relative permittivity epsilon R two है। फर्स्ट मीडियम में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसे ई वन से रिप्रेजेंट करता हूँ, सेकंड मीडियम में जो है उसे ई टू से रिप्रेजेंट करता हूँ। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, जो आपका फर्स्ट मीडियम है ये आपकी ई वन इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड के आपको दो कंपोनेंट डिस्कस करने हैं। पहला कंपोनेंट है नॉर्मल कंपोनेंट। अगर डायरेक्शन आउटवर्ड है तो आपको डायरेक्शन आउटवर्ड ही लेनी है, तो इसको मैं कहूँगा E one N. Suffix N का मतलब है नॉर्मल कंपोनेंट है फर्स्ट जो मीडियम है उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड का, और टेंजेंशियल कंपोनेंट होगा वो इस डायरेक्शन में हम दिखाएंगे और वो भी हमारा क्या होगा, आउटवर्ड ही होगा। तो ये लिखा जाएगा ई वन टी, यानी फर्स्ट मीडियम है इलेक्ट्रिक फील्ड का टेंजेंशियल कंपोनेंट ये है। इसी तरीके से जो सेकंड मीडियम है इसमें भी जो ई टू इलेक्ट्रिक फील्ड है इसके दो कंपोनेंट हम दिखाएंगे। एक कंपोनेंट होगा ये, डायरेक्शन ये आउटवर्ड है तो ये भी आउटवर्ड रखना है, इसे हम कहेंगे ई टू एन, और इसका जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है वो इस डायरेक्शन में होगा और इसे हम कहेंगे ई टू टी, यानी सेकेंड मीडियम की इलेक्ट्रिक फील्ड का tangential component. तो इतनी सी नॉलेज के बाद हम क्या करेंगे, जो ये इंटरफेस है जो दो मीडियम्स को अलग-अलग करता है, इसके बीच में हम एक रेक्टेंगुलर सरफेस कंसीडर कर लेंगे। क्यों करेंगे अभी बता देंगे, क्योंकि मैक्सवेल इक्वेशंस का यूज करके हम एक एक्सप्रेशन डिराइव करना चाहते हैं। इस टेंजेंशियल सरफेस में जो ये विड्थ आपको दिख रही है, लेट अस से इसको मैं डेल्टा डब्ल्यू मान लेता हूं, और जो ये हाइट आपको दिख रही है इसको मैं डेल एच मान लेता हूं। और ये कुछ ऐसा है कि इस इंटरफेस से मीडियम वन के बीच का जो हाइट है और इस इंटरफेस के मीडियम टू के बीच जो हाइट है वो भी बिल्कुल सेम होगी। यानी ये एक सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर हमने लिया है। यहाँ पे है हमारा डेल्टा एच बाई टू और ऊपर का जो है वो भी हमारा डेल्टा एच बाई टू है। टोटल जो हाइट है उसे डेल्टा एच मैं बोलता हूँ, लेकिन ये हाइट बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि मैं बाउंड्री कंडीशन डिस्कस करना चाहता हूँ, तो मैं जो डेल्टा एच है हाइट उसको अप्रोक्सीमेटली टेंड्स टू जीरो मान के चलूँगा। अब इसमें मैं अपनी एक डायरेक्शन अज्यूम करना चाहता हूँ, क्योंकि ये आपका एक क्लोज्ड सरफेस है, राइट। तो लेट अस से ये डायरेक्शन मैंने अज्यूम कर ली जो कि मेरी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी, ठीक है। इतनी सी इंफॉर्मेशन से अब हम आगे बढ़ते हैं। Use Maxwell equation. Maxwell equation क्या कहती है अभी बताते हैं। मैक्सवेल इक्वेशन वो क्या है, देखिए, जो हमारा लाइन इंटीग्रल है ई डॉट डी एल वो हमेशा हमारा जीरो के बराबर होता है, यानी closed line integral of electric field is always equal to zero, ठीक है। अब देखिए, जो हमारा पहला कंपोनेंट है ई वन, जो फर्स्ट मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो कंपोनेंट किन अलग-अलग कंपोनेंट्स में टूट चुका है, this is E one T plus this is E one N, यानी नॉर्मल कंपोनेंट और tangential component. ऐसे ही हमारा जो सेकंड मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड है वो भी दो अलग कंपोनेंट्स में टूट जाएगा, E two T plus E two N, right. ये चीज़ें हम समझ चुके हैं। अब देखो, ये जो मैक्सवेल इक्वेशन है ये हमें अप्लाई करनी है इस रेक्टेंगुलर सरफेस को लेके। अब देखो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या है, देखिए आप इस डायरेक्शन में और जो ये डायरेक्शन है बिल्कुल सेम डायरेक्शन है, यानी ई वन टी अगर मैं इसको डेल्टा डब्ल्यू इस लेंथ से मल्टीप्लाई करूं और फिर इसमें भी ऐसा करूं, इसमें भी और इसमें भी, और चारों के चारों डायरेक्शंस को ई डॉट डी एल मैं ऐड कर दूं तो टोटल सम आपका जीरो के बराबर आएगा, क्योंकि यही हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे जो ये पाथ है हमारा, इस पाथ में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ई वन टी है, तो इसका हम यूज़ करेंगे, दिस इज ई वन टी, ठीक है। मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, डी एल होता है आपका स्मॉल डिस्टेंस और यहाँ का जो डिस्टेंस है वो डेल्टा डब्ल्यू है, तो E one T multiply with delta W, ठीक है, प्लस। अब आ जाओ आप इस पाथ पे, यहाँ पे यहाँ से इंटरफेस तक तो आपका क्या है, नॉर्मल कंपोनेंट है इस डायरेक्शन में, तो यानी और इस इंटरफेस से सेकंड मीडियम तक आपका क्या है, ये नॉर्मल कंपोनेंट है ई टू एन। तो यानी मैं क्या करूँगा, ये जो हाफ पार्ट है इसके लिए इक्वेशन लिखूंगा और नेक्स्ट वाला जो हाफ पार्ट है उसके लिए भी इक्वेशन लिखूंगा। तो यहाँ से यहाँ तक आपका क्या है, E one N, so this is E one N, और मल्टीप्लाई क्या होगा, डेल्टा एच बाई टू, क्योंकि हाफ आपकी हाइट है यहाँ तक, so multiply with delta H upon two, ठीक है। अब इस इंटरफेस पॉइंट से इस पॉइंट तक आपका सेकंड मीडियम है और इसमें जो डायरेक्शन है इलेक्ट्रिक फील्ड की वो ई टू एन है डाउनवर्ड, और ये भी डाउनवर्ड है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे plus E two N multiply with what, delta H by two, this is delta H by two. तो ये पाथ भी कंप्लीट हो गया। अब हम ये पाथ डिस्कस करेंगे। इस डायरेक्शंस में सेकंड मीडियम है, टोटली सेकंड मीडियम है, यहाँ पे क्या है, tangential component इस डायरेक्शन में है, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में देखनी है तो नेगेटिव वैल्यू हो जाएगी। तो ये क्या होगा, negative E two T multiply क्या है ये डेल डब्ल्यू, इतना ही इसका विड्थ है रेक्टेंगुलर का, तो डेल डब्ल्यू, ठीक है। अब हम ऊपर जाएंगे, ये पाथ भी हो चुका है, ऊपर जाएंगे तो यहाँ से इस इंटरफेस तक आपका सेकंड मीडियम है, लेकिन ये अपवर्ड डायरेक्शन है और ये हमने डाउनवर्ड डायरेक्शन में देख रखा है, तो नेगेटिव साइन आ जाएगा और हम लिखेंगे this is E two N multiply with what, delta H by two, negative direction, ठीक है। और आगे चल के इस इंटरफेस से इस पॉइंट तक आपका फर्स्ट मीडियम है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपका नॉर्मल कंपोनेंट है, बट पाथ हमने अपवर्ड डायरेक्शन में ले रखा है, तो वहां पे भी नेगेटिव साइन आएगा। तो negative this is E one N multiply with delta H by two, क्योंकि डेल्टा एच बाई टू ऊपर है, डेल्टा एच बाई टू नीचे है, टोटल आपकी हाइट डेल्टा एच ले रखी थी, and that must be equal to what, zero.
ये हमने जीरो कर लिया। अब देखिए E one N delta H by two, E one N delta H by two, ये इसके साथ कैंसिल बच्चों। E two N delta H by two, E two N delta H by two, ये भी बच्चों एक दूसरे से कैंसिल। तो इसके बाद जो रिलेशन बचा वो क्या बचा, this is E one T delta W minus this is E two T delta W and that must be equal to zero. Delta W common लोगे और राइट साइड ले जाओगे, सारा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से जो एक्सप्रेशन बचा E one T minus E two T that is equal to zero, right. और इसके बाद ई टू टी को राइट साइड ले जाएंगे आप तो क्या बनेगा, this is E one T is equal to E two T. और यही आपका सबसे इंपॉर्टेंट रिजल्ट आ चुका है कि जो टेंजेंशियल कंपोनेंट होंगे इलेक्ट्रिक फील्ड के दो अलग-अलग मीडियम्स में वो बिल्कुल सेम होंगे, यानी वो no change in tangential component. इस मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड का जो टेंजेंशियल कंपोनेंट था, सेकेंड मीडियम में भी इलेक्ट्रिक फील्ड का वही टेंजेंशियल कंपोनेंट होगा, दोनों की वैल्यू में कोई चेंज नहीं होगा, राइट। तो ये हमारा आ चुका है। अब हम यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी है उसका रिलेशन भी डिराइव करना चाहते हैं। तो हमें पता है D is equal to epsilon into E होता है, और यहाँ पे अगर मैं E निकालना चाहूँ तो क्या होगा, D अपॉन एप्सिलॉन। देखो अब E वन टी ये जो है E वन टी, इसकी बजाय अगर मैं D वन टी लिखूं तो कैसे लिखना होगा, D one T upon epsilon, और फर्स्ट मीडियम है तो क्या होगा, epsilon naught into epsilon R one. तो इसकी बजाय हम अब लिखेंगे this is D one T divided by, देखो ई वन टी यानी फर्स्ट मीडियम है तो डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन है, तो फर्स्ट मीडियम का कितना होगा, this is epsilon naught into epsilon R one. ये तो आपका किसके बराबर आ गया, ये आपका ई वन टी के बराबर आ गया। और ई टू टी लिखोगे तो किस टर्म्स में लिखोगे, this is D two T divided by upon epsilon है, तो सेकंड मीडियम्स का एप्सिलॉन कैसे लिखोगे, epsilon naught into epsilon R into two. अब बच्चों आप एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल कर दीजिए, ये इसके नीचे और ये यहाँ पे ले जाइए, तो क्या रिलेशन बन गया, this is D two T divided by D one T, और ये आपका इस साइड चला जाएगा, this is epsilon R two divided by this is epsilon R one. ये आपका यहाँ पे रिजल्ट आ गया है इलेक्ट्रिक flux density, tangential component of electric flux density. और ये रिजल्ट है आपका tangential component of electric field intensity. तो यहाँ पे हमने जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है उसकी बाउंड्री कंडीशन सक्सेसफुली डराइव कर ली है। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम जो नॉर्मल कंपोनेंट होंगे हमारे इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी और electric field intensity के, उसके बारे में डिटेल डिस्कस करेंगे। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.